Welcome to chemistry TV. और आज के लेक्चर नंबर थर्ड ऑफ biochemistry में हम पढ़ने वाले हैं POLYSACCHARIDES के बारे में। सो जो आज का टॉपिक होगा दैट इज़ POLYSACCHARIDES, ठीक है। और POLYSACCHARIDES में बेसिकली हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, जैसे हम लोगों ने मोनोसेकेराइड्स के बारे में पढ़ा, डाइसैकेराइड्स यानी oligosaccharides जो हम लोगों ने पढ़ा है, उस तरीके से POLYSACCHARIDES में क्या क्या मॉलिक्यूल्स अपने एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, उनके स्ट्रक्चर्स वगैरह कवर करेंगे। सो POLYSACCHARIDES के अंदर में अपने को तीन टॉपिक पढ़ना है। The first one is the starch, second is glycogen, ठीक है, और जो थर्ड है दैट इज सेल्यूलोज, ठीक है। सो बेसिकली स्टार्च और ग्लाइकोजन का स्ट्रक्चर वाइज तो सेम ही मिलेगा, देखेंगे क्या डिफरेंस है इनके बीच में। सो हम लोग टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं that is with the starch, ठीक है। और मैं बेसिक बेसिक पॉइंट्स आपके साथ में डिस्कस कर लेता हूँ, जो कि मैं लिखूंगा नहीं, चीज़ें आप वीडियो सुन ही रहे हो तो चीज़ें हो जाएंगी। बाकी आपको ये जो पीडीएफ में सामने जिस पे, जो हमारा नोट्स है, लेक्चर नोट्स है, वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। सो अगर हम बात करें स्टार्च के बारे में, तो स्टार्च जो है उसका जनरल फार्मूला है, स्टार्च क्या है ना, एक पॉलीमर है। पॉलीमर का मतलब POLYSACCHARIDES, बहुत सारे उसमें क्या मिले हुए हैं, मोनोमर्स, ठीक है। अब मोनोमर्स कहने का मतलब क्या है, उसमें बहुत सारे छोटे-छोटे यूनिट्स हैं। अब छोटे-छोटे यूनिट्स किसके हैं वो थोड़ी देर में भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। बेसिकली यहाँ पे ग्लूकोज यूनिट्स होते हैं, ठीक है। अब कितने यूनिट स्टार्च, एक स्टार्च का यूनिट बनाने के लिए अपने को हंड्रेड से लेके थ्री थाउजेंड यूनिट्स तक हो सकते हैं इसके अंदर में, किसके, ग्लूकोज के, ठीक है। सो स्ट्रक्चर पे तो आएंगे, पहले बेसिक बेसिक बात कर लेते हैं कि क्या है, कहाँ पाया जाता है। सो अगर हम बात करें तो स्टार्च जो है वो मिलता है अपने को फूड रिजर्व मटेरियल है प्लांट्स के लिए, यानी हम कह सकते हैं कि रिजर्व फूड है, ठीक है। रिजर्व फूड किसके लिए, प्लांट्स। प्लांट्स जब फोटोसिंथेसिस करता है तो फोटोसिंथेसिस में बनाता है carbohydrates, और कार्बोहाइड्रेट यानी ग्लूकोज जो बनता है वो स्टोर्ड किस फॉर्म में होता है, स्टार्च के फॉर्म में। जब ग्लूकोज जब बना है वो छोटे फॉर्म में, छोटे फॉर्म कहने का मतलब है कि बहुत सारे ग्लूकोज, एक यूनिट है, दूसरा यूनिट है, तीसरा यूनिट है, चौथा यूनिट है, ये आपस में कनेक्ट हो जाते हैं। और जब कनेक्ट होंगे तो अगेन यहाँ से हर कनेक्शन पे एच टू ओ बाहर होता है, यानी वाटर निकलता है। तो अगर मैं इसके मोनोमर यूनिट के बारे में लिखूँ, सो मोनोमर में देखो कार्बन तो निकला नहीं, तो सी सिक्स होता है, ठीक है, एच टेन हो जाता है, और ओ कितना हो जाता है, फाइव। मैंने क्या किया, ग्लूकोज में से C six H twelve O six में से अगर आप ध्यान दो तो मैंने क्या किया है, दो हाइड्रोजन कम किया और एक ऑक्सीजन कम किया है। So this is the repeating unit of starch, यानी ग्लूकोज बहुत सारे जब रिपीटिंग फॉर्म में लग जाते हैं that forms starch. So this is the formula for starch. N क्या है यहाँ पे, एक इंटीजर है, इंटीजर वैरी करेगा हंड्रेड से लेके थ्री थाउजेंड के बीच में।
ठीक है। अब स्टोर जो स्टार्च है वो स्टोर कहाँ होता है, तो मेनली अगर हम देखेंगे तो सीड्स जो हैं उनमें स्टोर होता है स्टार्च, रूट्स हो गया, ठीक है, ट्यूबर्स हो गए, उसके अंदर में स्टोर होता है। और अगर हम बात करें सीरियल्स में तो वीट है, मेज़ है, राइस है, पोटैटोज़ हो गया, ये तो बार्ले हो गया, बनाना हो गया, सॉर्गम हो गया, ये सारे क्या है, मेन सोर्स ऑफ स्टार्च कहा जाता है इनको, ठीक है। सो स्टार्च जो है, ऐसा नहीं कि स्टार्च अलग-अलग टाइप का होता है, लेकिन स्टार्च जो है वो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में भी मिलता है। जैसे स्टार्च के जनरली ग्रैन्यूल्स होते हैं, ठीक है। तो शेप साइज डिपेंड करता है कि आपने किस प्लांट सोर्सेज को ऑब्टेन किया है। ये जो है सारे के सारे ग्रीन प्लांट्स में होगा। ग्रीन प्लांट बोलने का क्या मतलब है, जहाँ जहाँ पे क्या हो सकता है फोटोसिंथेसिस, जहाँ जहाँ फोटोसिंथेसिस होगा वहाँ वहाँ पे अपने को स्टार्च मिलना ही मिलना है, ठीक है। अब स्टार्च जो बना हुआ है, स्टार्च में होता है दो कंपोनेंट, ठीक है। एक को हम लोग बोलते हैं अमाइलोज और दूसरा जो होता है दैट इज अमाइलोपेक्टिन, ठीक है। उसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, अमाइलोज क्या है, अमाइलोपेक्टिन क्या है, इसको हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे। स्ट्रक्चर वाइज भी जो भी इनमें डिफरेंस होगा सारा कुछ हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। अच्छा, अमाइलोज जो है और जो अमाइलोपेक्टिन है ये स्टार्च ही है, ठीक है। ये डिफरेंट किस वाइज में है, ये होता है अनब्रांच्ड, ठीक है, और ये होता है ब्रांच्ड, ठीक है। अच्छा, अब ध्यान देते हैं, जो अगर हम बात करेंगे अमाइलोज तो ये कैसा कलर देता है आयोडीन के साथ में। अमाइलोज जो है वो अपने को देता है ब्लू कलर। अगर मतलब अमाइलोज पार्ट पे अगर हम जनरली कार्बोहाइड्रेट हमने निकाला यानी स्टार्च निकाला, स्टार्च के ऊपर में अगर हम आयोडीन डालते हैं तो देगा अपने को ब्लू कलर, ठीक है। ब्लू कलर जो है ना क्या करता है, अमाइलोज एक कॉम्प्लेक्स बनाता है, इंक्लूजन कॉम्प्लेक्स कहते हैं, इस वजह से होता है। अच्छा, अगर हम इसके बारे में बात करते हैं इन डिटेल में जाके स्ट्रक्चर वाइज क्या है, तो थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। अमाइलोज जो है वो बना है ग्लूकोज यूनिट से। सो जब एक ग्लूकोज यूनिट दूसरे ग्लूकोज यूनिट के साथ में कनेक्ट होता है दैट फॉर्म्स अमाइलोज। अब कैसे कनेक्ट होगा, तो अमाइलोपेक्टिन में क्या डिफरेंस है समझते हैं इन चीज़ों को। देखो, सबसे पहले एक मैं बनाऊंगा ग्लूकोज का मॉलिक्यूल, ठीक है। अब ये ग्लूकोज में अगर बात करें तो यहाँ पे ऑक्सीजन है, ठीक है, ओके। अब ध्यान दो, मैं बना रहा हूँ अल्फा डी ग्लूकोज। तो अल्फा डी ग्लूकोज का मतलब क्या हुआ, H O H, O H यहाँ पे हो गया, एच यहाँ हो गया, थर्ड कार्बन जो है इस पर, ये आपको स्ट्रक्चर मैंने बनाना सिखा दिया है, ठीक है। तो आई होप मैं इस पर बहुत टाइम दूंगा नहीं। एच ओ एच, ठीक है, और C H two O H, और यहाँ पे क्या हो जाता है H. So this is the structure of glucose, ठीक है। और ये कौन सा ग्लूकोज है, अल्फा डी ग्लूकोज, ठीक है, अल्फा डी ग्लूकोज हो गया। सिमिलरली एक और मॉलिक्यूल आता है ग्लूकोज का, मैं इसको ही कॉपी कर लेता हूँ, just a second, copy this molecule is ओके, सो एक और मैंने क्या कर लिया, अल्फा डी ग्लूकोज यूनिट ले लिया है, ठीक है। जब दो अल्फा डी ग्लूकोज यूनिट आएंगे तो क्या करता है, कंबाइन करता है। क्या करेगा कंबाइन में, अब देखो कार्बन नंबर पहले बात कर लेते हैं। So this is our carbon number one, carbon number two, three and four, ठीक है। सिमिलरली ये कार्बन नंबर अपना वन हो गया, ये हो गया टू, थ्री एंड फोर, ठीक है। मैं दोनों एंड्स को फ्री रख रहा हूँ। अब क्या होता है कि ओ एच और एच मिलके यहाँ से क्या निकाल देता है, एच टू ओ को। जैसे एच टू ओ रिलीज हुआ। अब देखो मैंने बोला था जब दो ग्लूकोज यूनिट आपस में कंबाइन होंगे तो ये कौन सा बॉन्ड बनाएगा, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, ठीक है। अब इस ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड का नेम कैसे करते हैं, कौन कौन सा कार्बन इन्वॉल्व हो रहा है, और मॉलिक्यूल जो दोनों है अल्फा, यानी ये जो बॉन्ड होगा that is alpha carbon number first molecule का फर्स्ट एंड सेकंड मॉलिक्यूल का फोर, यानी इस बॉन्ड का नाम होगा अल्फा वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज। ये जो मैंने मॉलिक्यूल बनाया है ना, दैट इज ऑफ अमाइलोज, ठीक है, अमाइलोज। अब थर्ड यूनिट क्या होगा, जैसे मैं अगर बात करूँ तो यहीं पे मैं कॉपी कर देता हूँ एक थर्ड मॉलिक्यूल को, सो सॉरी देखिए एक मैं थर्ड मॉलिक्यूल यहाँ पे बनाऊंगा, ठीक है, ये देखिए। अब थर्ड मॉलिक्यूल को अगेन मैं यहाँ से क्या कर सकता हूँ, कनेक्ट कर सकता हूँ। थर्ड मॉलिक्यूल में भी क्या होगा, यहाँ पे एच और ओ एच निकल जाएगा यहाँ से वाटर, देखिए एच और ओ एच यहाँ से निकाल दिया, यहाँ से वाटर अगेन निकल गया, ये भी क्या है, अल्फा वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज, ठीक है। तो बोलने का मतलब क्या है कि जब अमाइलोज यूनिट हम बनाएंगे ना तो एक स्ट्रेट चेन बनता चला जाएगा, ऐसे करके इधर भी अपना नेक्स्ट मॉलिक्यूल कनेक्ट होगा, इधर भी ऐसा नेक्स्ट मॉलिक्यूल कनेक्ट होगा। So this is the structure of amylose. So ये अमाइलोज जो पार्ट है इसमें अगर आप ध्यान दो तो इंपॉर्टेंट चीज़ क्या ध्यान रखना है, पहले एक स्ट्रेट चेन होता है, कोई भी ब्रांचिंग नहीं होती है, और कौन कौन सा कार्बन कनेक्ट होता है, कौन कौन से कार्बन का OH कनेक्ट होता है, that is carbon number one and that is carbon number four of the next molecule. उसी तरीके से अगर हम बात करेंगे अमाइलोपेक्टिन के बारे में तो इसमें भी वैसे ही है, ठीक है। अब ध्यान देते हैं यहाँ पे। सो अमाइलोपेक्टिन क्या है, थोड़ा सा वो ब्रांच पार्ट है, उसके ऊपर में भी आते हैं। उससे पहले एक बार अमाइलोज में देख लेते हैं कुछ चीज़ें अपने को डिस्कस करनी है कि नहीं है, ठीक है। सो अमाइलोज हम लोगों ने बात कर लिया, क्या क्या मैंने बात बोला है थोड़ा ध्यान देते हैं यहाँ पे, just a second. Okay, so amylose में हम लोगों ने क्या क्या बात किया, पहला ये होता है अनब्रांच्ड, ठीक है। इसमें जो बॉन्डिंग होगी that is alpha one four glycosidic linkage, ठीक है। मॉलिक्यूलर वेट के बारे में बहुत सारी चीज़ें पढ़ी जाती है, लेकिन उसको अपने को उतना ज़्यादा डिटेल में जाना नहीं है, मॉलिक्यूलर वेट क्या होगा क्या नहीं होगा। दूसरा पार्ट होता है अमाइलोपेक्टिन। अमाइलोपेक्टिन में क्या होता है, जैसे आप समझिए एक जो ग्लूकोज यूनिट है, मैं यहाँ पे जस्ट पेस्ट पेस्ट करता हूँ, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। छोटा सा मैं इसको कर दिया, छोटा मॉलिक्यूल हो गया एक, ठीक है। अगेन मैंने एक और मॉलिक्यूल पेस्ट किया, जस्ट ए सेकेंड, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जैसे मैंने मॉलिक्यूल्स बनाए हैं किसके, alpha D glucose, alpha D glucose, तो यहाँ पे जो लिंकेज हम कर रहे हैं ना, that is alpha one four glycosidic linkage, ये भी क्या है, अल्फा वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज, ठीक है। ये तो अपना जो पार्ट है तो ऐसा हमने अमाइलोज में पढ़ लिया। अमाइलोपेक्टिन में क्या होता है, जो कार्बन नंबर नेक्स्ट है ना, ये कार्बन नंबर कौन सा है, सिक्स, ठीक है। ये भी कार्बन नंबर क्या है, सिक्स, ये भी कार्बन नंबर क्या है, सिक्स। अब एक साइड से एक और ऐसा मॉलिक्यूल आ जाता है, कैसा मॉलिक्यूल आ जाएगा, जो हम लोगों ने अल्फा डी ग्लूकोज लिया है। जैसे मैं यहाँ पे एक और मॉलिक्यूल पेस्ट करता हूँ, अब ध्यान दो आप, ठीक है, एक और मॉलिक्यूल आया, ओके। अब देखो क्या होने वाला है यहाँ पे, मैं इस चीज़ को मिटा देता हूँ ताकि थोड़ा सा आप देख पाओ। यहाँ पे कार्बन नंबर, ओके, बहुत सारी चीज़ सेट करनी होती है तो इसमें कोई बात नहीं है, हो जाएगा। सो ये देखिए यहाँ पे क्या होना है, अभी ये जो मैंने ग्रुप यहाँ पे बनाया हुआ है, सॉरी सॉरी बहुत टाइम लग रहा है, मैं भी इस चीज़ को बहुत, ये सारे फीचर्स बहुत सारे जो मैं नया यूज़ कर रहा हूँ, इसको मिटा ही देता हूँ ताकि मेरे लिए थोड़ा सा स्पेसियस हो जाएगा। ये चीज़ मैं यहाँ पे बना दूँगा, बहुत ईजी है, बस आपको ध्यान रखना है कि लिंक जब किनके किनके साथ में हो रहा है, ठीक है। अब ध्यान दो, मैं पहले बात कर लेता हूँ कि इस कार्बन में अगर हम इसमें बात करते हैं तो इस कार्बन में अपने के पास में अब तो कुछ बचा ही नहीं है। कार्बन नंबर वन इंगेज हो चुका है इसका, ठीक है। अगेन इसका ये कार्बन नंबर वन इंगेज हो, हो चुका है, ये भी वन इंगेज हो चुका है, ये तो अपने नेक्स्ट इधर जो चेन कंटिन्यू करेंगे उधर इंगेज हो जाएगा। यानी जो स्ट्रेट चेन है उसमें कार्बन नंबर सिक्स अभी बचा हुआ है। एक मैं और मॉलिक्यूल लेता हूँ इसी तरीके का, ठीक है, जस्ट सेकेंड, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे हम कर पाएंगे, ये कार्बन नंबर सिक्स आप देख पा रहे हो, पहले हम लोगों ने बना रखा है कार्बन नंबर सिक्स, ठीक है, और ये रहा carbon number one. Carbon number one and carbon number six के बीच में अगेन यहाँ पे एच टू ओ मॉलिक्यूल रिलीज होता है। अगर आप देखो तो ये तो एक मेन चेन हमारा चल ही रहा था इस तरीके से। अब यहाँ पे क्या हो गया, इससे एक साइड चेन भी निकल गया। तो ये जो लिंकेज है that is alpha one four glycosidic linkage, ये भी हमारा कौन सा है, अल्फा वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज। लेकिन ये बॉन्ड किससे बना हुआ है, इस मॉलिक्यूल का सिक्स्थ कार्बन और इस मॉलिक्यूल का फर्स्ट कार्बन के बीच में है। So this is alpha one six glycosidic linkage. तो ध्यान रखना है, ये जो हम लोगों ने ब्रांच्ड पार्ट बना दिया ना, ये जो कंप्लीट अब मॉलिक्यूल हमारे सामने है, इसमें तो ब्रांचिंग हो गया। सो दिस इज अमाइलोपेक्टिन, ठीक है। सो अमाइलोज और अमाइलोपेक्टिन में जो बेसिक डिफरेंस है that is is the branching और अनब्रांचिंग वाला पार्ट, ठीक है। आई होप ये वाला जो पार्ट है आपको समझ में आया होगा, अमाइलोज क्या है, अमाइलोपेक्टिन क्या है। तो यही आपको स्ट्रक्चर देखना, बाकी आपको मैं नोट्स दे ही दूंगा सारी चीज़ें, तो आप उसमें थ्योरेटिकल पार्ट जो है वो कवर कर पाओगे। यस, अगर हम बात करते हैं अमाइलोज और अमाइलोपेक्टिन में और क्या डिफरेंस है, तो 80% एंड 20% का बात आता है, ठीक है। मतलब रेशियो, इन, इन दोनों का रेशियो जो होता है वो इक्वल नहीं होता है, ये चीज़ भी ध्यान रखना है। सो आई होप जो मैंने स्टार्च वाला आपके पार्ट जो साथ जो आपके साथ में डिस्कस किया है ये आपको समझ में आया होगा। जैसे अमाइलोज अगर हम बात करेंगे, इट ओनली, ये जो 20% मैंने लिखा है किसके लिए लिखा हुआ है, अमाइलोज के लिए लिखा है, और जो 80% है दैट इज़ अमाइलोपेक्टिन के लिए है, ठीक है। सो आई होप ये टॉपिक आपको क्लियर है। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉलीमर की तरफ जो अपने को डिस्कस करना है, that is glycogen. Next is glycogen. Glycogen क्या है, ये भी एक पॉलीमर है और ये स्टोर्ड फूड मटेरियल है, ठीक है। स्टोर्ड फूड मटेरियल किसका, फॉर एनिमल्स, यानी ये जो एनिमल्स हैं उनमें ये स्टोर्ड फूड होता है, ठीक है। जैसे मान लो कि कोई इंसान या फिर कोई एनिमल बहुत दिन से भूखा है, फास्ट पे है, तो यही उसका रिजर्व फूड मटेरियल है जिसके थ्रू वो जिंदा है, यानी इसको ही जो हमारा बॉडी है बर्न करता है, ठीक है। अच्छा, तो इसको हम लोग कई बार ना ग्लाइकोजन को एनिमल स्टार्च के भी नाम से जानते हैं। Animal starch is called glycogen. Formula क्या होता है, अगेन जिस तरीके एकदम सेम, लगभग सब कुछ सेम है, C six H ten O five and N, ठीक है, एकदम सिमिलर हम लोगों ने देखा है। Glycogen is found nearly in all animal cells, ठीक है, और जनरली कहाँ स्टोर होता है, that is in the liver, ठीक है। ये क्या है, रिजर्व कार्बोहाइड्रेट है एनिमल का, so it is called animal starch, मैंने आपको बताया, ठीक है। It has also been isolated from plant sources, ऐसा नहीं कि प्लांट से हमें मिलेगा नहीं, ग्लाइकोजन प्लांट में पाया जाता है, लेकिन जो रिजर्व हमारा बॉडी जो रिजर्व करता है ग्लूकोज को in the form of glycogen he store करता है। ग्लाइकोजन अगर हम देखेंगे that it's found as white powder, ठीक है, वाइट पाउडर के फॉर्म में होता है, वाटर सॉल्युबल है, हमारी बॉडी में चाहिए ही चाहिए, तो वाटर सॉल्युबल भी है ये, ठीक है। अच्छा, अगर हम बात करते हैं कि इसका सॉल्यूशन कैसा होगा, यानी अगर हम आयोडीन पे डालेंगे तो पर्पल रेडिश कलर बनता है, पर्पल रेडिश कलर अपने को मिलेगा आयोडीन के साथ में। अगर हम इसको हाइड्रोलाइज कर दें, हाइड्रोलाइज यानी पानी में डाल के तोड़ दें, तो ये बहुत सारे अपने को अल्फ़ा डी ग्लूकोज यूनिट देगा। अल्फ़ा डी ग्लूकोज यूनिट कहने का मतलब क्या है, जस्ट हम लोगों ने जो पहले जो मॉलिक्यूल बना रखा है ना, that is alpha D glucose unit. ये जो हम लोग हमारे पास में मॉलिक्यूल है that is alpha D glucose. कैसे पहचानते हैं, मैंने आपको क्या बताया है, फर्स्ट कार्बन पे अगर ओ एच नीचे साइड पे होता है Below the surface, below the ring, तो दैट इज़ अल्फा फॉर्म, ठीक है। अच्छा, दूसरा चीज़, ये ग्लूकोज का स्ट्रक्चर है, कैसे पता? Carbon number one, carbon number two और ये carbon number three. Carbon number three पे अगर ओ एच ऊपर साइड पे होता है दैट इज़ ग्लूकोज। अच्छा, अल्फा समझ के डी क्या होता है? हमने डी मॉलिक्यूल से यानी डी ग्लूकोज से फॉर्म किया है, इसलिए this is alpha D glucose. So अगर हम एक ग्लाइकोजन को ब्रेक करेंगे, हाइड्रोलाइज करेंगे, तो अपने को अल्फा डी ग्लूकोज यूनिट मिलेगा। आई होप ये वाला जो पार्ट है आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अगर मॉलिक्यूलर वेट भी अगर हम बात करते हैं तो मॉलिक्यूलर वेट बेसिकली हम लोग तो बहुत छोटा मॉलिक्यूल है, सो मतलब है तो पॉलीमर, सो इसका मास जो होता है ये रेंज में है, ठीक है, टेन लाख से लेके फिफ्टी लाख डाल्टन यूनिट्स में इनको हम देखते हैं, ठीक है। इनमें अगर हम बात करें तो इनमें ब्रांचिंग होती है। सो बताओ अगर ब्रांचिंग है तो ये कौन सा पार्ट इसमें होगा? ऑब्वियस है अमाइलोपेक्टिन वाला पार्ट, ठीक है। तो अमाइलोपेक्टिन नहीं बोलोगे, कह सकते हैं कि इसमें सिमिलैरिटी है अमाइलोपेक्टिन की तरह, ठीक है। क्योंकि अमाइलोपेक्टिन किसका पार्ट है? स्टार्च का पार्ट है, जो कि एनिमल में नहीं पाया जाता है, ठीक है। अगर इसमें बात करें कि और क्या चीज़ है, ब्रांचिंग तो है, लेकिन अगर हम बात करें तो अमाइलोपेक्टिन में क्रॉस लिंकिंग ज़्यादा है, ठीक है, एक जो चेन है दूसरे चेन से कनेक्टेड होता है, ठीक है। ओके, सो जो बेसिक बेसिक बात था ग्लाइकोजन के बारे में हम लोगों ने बात कर लिया। इसमें ही मतलब सिंपल सिंपल सा चीज़ है कि ग्लाइकोजन सिमिलरली लगभग स्टार्च की तरह है, फॉर्मूला भी हो गया, कहाँ स्टोर होता है, एनिमल स्टार्च है, लीवर में स्टोर होता है, वाइट पाउडर होता है, वाटर सॉल्युबल है। मैंने स्ट्रक्चर वाइज दिखा दिया कि हाइड्रोलाइज करेंगे तो अल्फा डी ग्लूकोज मिलेगा, इसमें ब्रांचिंग होता है, क्रॉस लिंकिंग होता है और ब्रांचिंग पार्ट है तो सिमिलर लाइक माइलोपेक्टिन है। सो ये सेकंड जो हमने पढ़ा है दैट इज पॉलीसैकेराइड. थर्ड जो पॉलीसैकेराइड अपने को कवर करना है that is just a second, third और ये जो लास्ट है दैट इज सेल्यूलोज, ठीक है, सेल्यूलोज। सो अगर हम सेल्यूलोज के बारे में बात करेंगे सो ये कहाँ प्रेजेंट होता है? Mainly in the cell wall में, ठीक है, सेल वॉल। सो सेल्यूलोज अगर हम बात करें बेसिक बेसिक बात, तो ये एक कलरलेस कंपाउंड है, इसका खुद का कोई कलरलेस कलर नहीं है, ठीक है। सॉलिड होता है, सॉलिड यानी रिजिड है थोड़ा सा, इनसॉल्युबल इन वाटर है, वाटर में डिजॉल्व नहीं होता है, एंड ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में भी डिजॉल्व नहीं होता है। अगर हमें अगर इसको डिजॉल्व करना है तो इसको हम मोनिकल क्यूप्रिक हाइड्रोक्साइड, ठीक है, एक रिएजेंट है स्वेजर रिएजेंट, उसमें हम इसको डिजॉल्व कर सकते हैं। या फिर अगर मान लो कि एच को ब्रेक करना है तो H sorry cello cellulose enzyme, cellulose को ब्रेक करने के लिए सेल्यूलेज एंजाइम होता है, सेल्यूलेज एंजाइम, इससे भी ये ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अगर हम इसको ब्रेक करें तो अपने को क्या मिलेगा? बीटा डी ग्लूकोज रिंग मिलेगा, ठीक है, beta D glucose not alpha, ठीक है, बीटा डी ग्लूकोज होता है इसमें। और अगर बीटा फॉर्म होगा तो ऑब्वियस है इसके बीच में जो लिंकिंग होगी तो बीटा होगी, और वन फोर है वन टू है तो भी हम स्ट्रक्चर जब बनाएंगे तो उस पर डिस्कस कर ही लेंगे, ठीक है। सो अगर हम बात करते हैं सेलुलोज में कोई ब्रांचिंग है या फिर दो पार्ट है, नहीं, इसमें कुछ भी ब्रांचिंग नहीं है, कोई भी दो पार्ट नहीं है, दिस इज नॉर्मल. और इसमें कितने अगर हम बात करें तो इसमें जस्ट आपको दिखाता हूँ मैं, इसमें कोई ब्रांचिंग नहीं होती। मैं स्ट्रक्चर बना देता हूँ, थोड़ा सा इसमें चेंज करना पड़ेगा क्योंकि ये तो हमने अल्फा डी ग्लूकोज बनाया था ना, बीटा डी ग्लूकोज में स्ट्रक्चर थोड़ा सा चेंज होगा। ओके, तीन मॉलिक्यूल पे ही समझ पाएंगे हम, ठीक है। इसमें मैं थोड़ा सा मिटा रहा हूँ यहाँ पे, बीटा फॉर्म है इसलिए अपने को OH ऊपर चला जाएगा, ठीक है, H नीचे आ जाएगा, OH H, यहाँ पे भी अगर हम बात करते हैं OH और H, ठीक है। अब इसमें जो है कार्बन कौन कौन सा कनेक्ट होने वाला है, सो ये रहा फर्स्ट कार्बन, ये रहा second carbon, first second third fourth, मैं एक में नंबरिंग दिखाऊंगा, ठीक है, फाइव एंड सिक्स। सो यहाँ ध्यान दीजिए, ये अपना कौन सा है कार्बन है फोर, ये कौन सा कार्बन है वन। तो यहाँ पे लिंकिंग जो है ना वो इस तरीके से होना है, H और OH, ये चला गया, H और OH, क्रॉस लिंकिंग के टाइप का है। क्रॉस लिंकिंग है मतलब ब्रांचिंग नहीं बोल रहा हूँ, तिरछा साइड वाइज लिंकिंग है, ठीक है। सो यहाँ पे होना क्या है, आपस में ये जो मॉलिक्यूल है वाटर यहाँ से निकल जाएगा, जब वाटर यहाँ से निकलेगा तो ये पूरा जो चेन है वो आपस में किस तरीके से कनेक्ट होगा, लाइक दिस, ओ से ओ कनेक्ट हो गया। और इस बॉन्ड को हम अगेन क्या बोलने वाले हैं, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड। और ये कौन सा ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड या फिर लिंकेज है, ये बीटा, क्योंकि हम लोगों ने OH को कहाँ रखा है, नीचे साइड पे, तो बीटा डी ग्लूकोज था, ये भी क्या था, बीटा डी ग्लूकोज, और ये भी क्या है अपने पास में, बीटा डी ग्लूकोज। ये आपस में जब कनेक्ट हुए हैं तो बीटा कौन कौन सा कार्बन लग रहा है, first carbon fourth, beta one four glycosidic linkage इसमें होता है, ठीक है। ये स्ट्रेट चेन पॉलीमर मैंने आपको बता ही दिया। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट या फिर जो स्पेशल पॉइंट्स है सेलुलोज के बारे में, जनरल फार्मूला आपको बता दिया। जनरल फार्मूला क्या होता है, C six H ten O five N. So this is the basic, क्योंकि देखो अल्फा फॉर्म रहे बीटा फॉर्म रहे, फॉर्मूला तो सेम ही होगा, बस पोजीशन चेंज करते हैं। सो, अगर अपने को सेलुलोज को अगर, अगर हम पानी में डालते हैं in the presence of acid तो 96% ऑफ द क्रिस्टलाइन डी ग्लूकोज मिलेगा, ठीक है। ओके, बीटा फॉर्म में अगर हम बात करें कि सर इसमें कितने मॉलिक्यूल्स होंगे, मतलब कितने सारे ये जो beta D glucose molecules connected होते हैं, तो इनका रेंज है हज़ार से लेके पंद्रह सौ, ठीक है, यानी एक हज़ार से लेके डेढ़ हज़ार molecules of beta D glucose एक मॉलिक्यूल ऑफ सेलुलोज में पाए जाते हैं, ठीक है। सेलुलोज कभी भी म्यूटा रोटेशन नहीं शो करता है, जो कि हम लोगों ने आपके साथ में बात किया था ना, म्यूटा रोटेशन किसके साथ में बात किया याद है, हम लोगों ने डिस्कस किया है सुक्रोज के साथ में, ठीक है। It is a non reducing sugar, और सिंपल सा बात है, कोई भी पॉलीसेकेराइड नॉन रिड्यूसिंग शुगर मतलब रिड्यूसिंग शुगर नहीं हो सकता, सारे के सारे क्या होते हैं, नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स होते हैं।
ठीक है। अच्छा, बहुत सारे इसमें भी और चीज़ें हैं कि टेस्ट वगैरह, तो हम लोग को टेस्ट वगैरह जाने की ज़रूरत नहीं है, इनका टेस्ट भी है, टेस्ट ऑफ कार्बोहाइड्रेट वगैरह हम करते हैं। सो इसके बारे में हम लोग को जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। आई होप जो कि आपको एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट था, स्ट्रक्चर वगैरह क्या है, माइलोज क्या है, माइलोपेक्टिन क्या है, स्टार्च का स्ट्रक्चर क्या होता है, ये सारा चीज़ आपके साथ में मैंने प्रॉपरली डिस्कस कर लिया है। अगर आपको कोई भी डाउट रह जाता है तो आप हमारे चैनल के कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं, Instagram पे भी मिल सकते हैं या फिर टेलीग्राम चैनल में आके पूछ सकते हैं। सो गाइस, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye.